CA firm में या CA office me kya work hota hai, ये एक बहुत पूछे जाने वाले क्वेश्चन है और जिसमें एक बेसिक आपको आइडिया होता है कि हाँ भाई टैक्सेशन और अकाउंटिंग का वर्क उसमें होता है, जीएसटी इनकम टैक्स वगैरह का वर्क होता है। बट यहाँ पे ना उस चीज़ को थोड़ा सा और डिटेल में समझेंगे और थोड़ा सा डिफरेंट प्रोस्पेक्टिव जो होता है वो भी मैं आपको यहाँ पे शेयर करूँगा। मैं हूँ CA Piyush Gupta और क्योंकि I am a chartered accountant तो मैं आपको जो चीज़ें शेयर करूँगा you can trust कि हाँ वो चीज़ें सही ही होंगी, है ना। तो उन चीज़ों से आपको सारी चीज़ें समझने को मिलेंगी। सबसे पहले ना आपको ये समझना होगा कि जो CA firm होती है, CA office होता है, यानी कि सीए का अपना एक ऑफिस होता है, उसको ब्रॉडली आप दो तरीके से डिवाइड कर सकते हो। कुछ ऑफिसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे सभी तरीके के वर्क होते हैं, सभी तरीके के वर्क इन the sense कि टैक्सेशन, अकाउंटिंग, ऑडिट से रिलेटेड वर्क होते हैं, जिनका भी मैं डिटेल में आपसे बात करूंगा। और कुछ ऐसे होते हैं जो स्पेशलाइज्ड होते हैं किसी एक पार्ट में, ठीक है, किसी एक पार्ट पे वो स्पेशलाइज्ड होते हैं, मतलब वो सारा वर्क नहीं करते। मतलब ये वाले जो पार्ट होते हैं ना, ऐसा होगा कि पूरी की पूरी जो फर्म है उसमें ऐसा भी हो सकता है सिंगल सीए हो और ऐसा हो सकता है कि मल्टीपल सीए पार्टनर्स हो, किस, किसी भी तरीके से। तो वो या तो जैसे कि इनकम टैक्स का ही वर्क करते होंगे, वो जैसे सिर्फ जीएसटी का ही वर्क करते होंगे, या फिर वो कंपनी से रिलेटेड जो हो गया, जैसे कंपनी ऑडिट से रिलेटेड ही वर्क करते होंगे, इस तरीके के उनके अपने इंटरनल ऑडिट से रिलेटेड काम करते होंगे। तो ऐसा स्पेशलाइज्ड है, मतलब वो सिर्फ अगर इनकम टैक्स कर रहे हैं ना तो इनकम टैक्स कर रहे हैं, वो बाकी वर्क नहीं कर रहे हैं। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जनरली वो सभी तरीके के वर्क कर रहे होते हैं। वो तो कुछ वर्क इनकम टैक्स का भी करते हैं, कुछ जीएसटी का भी करते हैं, कंपनी ऑडिट का भी करते हैं, इस तरीके से बाकी वर्क भी करते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आप आर्टिकलशिप के लिए प्लान कर रहे हो या सीए के अंडर वर्क सीखने के लिए प्लान कर रहे हो तो आपको कौन सी फर्म ज्वाइन करनी चाहिए, ये वाली या स्पेशलाइज्ड फर्म, और उसमें आपको किस वर्क पे आपको मतलब कंपनी में जब इंटरव्यू होना आपका सीए के अंडर में, CA office में, तो आपको उनसे ना कुछ इन्फॉर्मेशन पूछनी है, कुछ क्वेश्चंस आपको उनसे पूछने हैं, सो that आपको पता चल पाए कि आपको क्या वर्क मिलेगा और आप सही डिसीजन ले पाओ। अदरवाइज होता क्या है, स्टूडेंट्स को नॉलेज होती नहीं है, वो डायरेक्टली ज्वाइन कर लेते हैं, वहाँ पे जो काम उन्हें मिलता है वो उसको करने लगते हैं। तो ये अप्रोच मुझे लगता है कि थोड़ी सही नहीं है, ठीक है। तो चलो, सबसे पहले वाला जो वर्क होता है वो वर्क होता है टैक्सेशन से रिलेटेड, बहुत फेमस वर्क है, टैक्स से रिलेटेड काम होता है। अब टैक्स के अंदर बहुत सारे टैक्स होते हैं, मेनली जो प्राइमरीली हमारे दो टैक्स होते हैं वो एक होता है इनकम टैक्स और एक होता है जीएसटी। तो एक इनकम टैक्स का वर्क होता है और एक इसका वर्क होता है जीएसटी का वर्क होता है। इसके अलावा जैसे वैट हो गया, सीएसटी हो गया, ये हो रह गए, बट ये लिमिटेड आइटम्स पे हो गए। तो नॉर्मली अब आपको ऐसा वर्क देखने को बहुत रेयर मिलेगा कि स्पेशलाइज उसी फील्ड में वर्क कर रहे हैं। अदरवाइज 99 परसेंट नाइन्टी नाइन परसेंट जगह पे आपको ये दो टैक्स पे वर्क करते हुए मिलेंगे आपको जो CA Office में है। अब इसमें जो वर्क होता है जीएसटी और इनकम टैक्स के अंदर, इसके अंदर देखो ऑपरेशनल वर्क तो होता ही है। ऑपरेशनल वर्क अगर मैं कह रहा हूँ तो उसका मतलब है जैसे कि रिटर्न फाइलिंग का वर्क हो गया, इनकम टैक्स की रिटर्न जाती है, जीएसटी की रिटर्न जाती है, उनका रजिस्ट्रेशन हो गया, या और जो इस तरीके के क्लरिकल वर्क टाइप में हो गए, जो ऑपरेशन से रिलेटेड हो गए, रिटर्न फाइलिंग रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड, वो सारे वर्क इसमें होते हैं। सेकेंडली इसमें क्या होता है, कंसल्टेंसी का वर्क होता है। कंसल्टेंसी का वर्क कैसा, जहाँ पे आप ना लोगों को गाइड कर रहे हो। कंसल्टेंसी हो सकती है जैसे टैक्स सेविंग में कि कैसे आप अपना टैक्स बचाओ लीगल तरीके से, कैसे आप अपना टैक्स को कम से कम कर सकते हो, या गाइड करना कि कहीं पे किसी क्लाइंट को कोई दिक्कत हो रही है, उनको नहीं समझ में आ रहा है। कि एग्जांपल जैसे मैं दे रहा हूँ कि उनको नहीं पता है कि इस पे कितना टैक्स रेट लगेगा। कोई एक प्रोडक्ट है, फॉर एग्जांपल वो एक इलेक्ट्रिक जो स्मार्ट पेन होता है वो सेंट सेल कर रहे हैं, उस पर नहीं पता है उनको कि कितना जीएसटी चार्ज करना है, तो उसका एचएसएन कोड क्या है। तो इस तरीके के वो उन पे गाइड करते हैं। सेकंड फिर हो जाता है नोटिस से रिलेटेड, ठीक है, नोटिस हो गया, अपील हो गया, इससे ये लीगल वाला पार्ट हो जाता है। यहाँ पे ये वर्क मैक्सिमम सीए ही करते हैं और इसमें भी दोनों तरीके से हो सकते हैं। कुछ स्पेशलाइज में भी पता है क्या होता है ना, स्पेशलाइजेशन में भी इनफैक्ट इस लेवल तक का भी होता है। कुछ CA Office होंगे जो सिर्फ फॉर एग्जांपल नोटिस और अपील में ही वर्क कर रहे होंगे, बाकी चीज़ों में वर्क नहीं कर रहे होंगे। कुछ सिर्फ कंसल्टेंसी में वर्क कर रहे होंगे। जैसे मेरा मेन फोकस रहता है वो किसमें, कंसल्टेंसी वाले पार्ट पे रहता है, क्योंकि मुझे ये सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग और सबसे ज़्यादा ल्यूक्रेटिव लगती है। ऑपरेशनल वर्क में मुझे ज़्यादा पसंद नहीं आता, तो कंसल्टेंसी में मज़ा आता है, नए नए प्रॉब्लम्स आती हैं, उनको नए नए तरीके से सॉल्व कराना। तो नोटिस अपील का भी जो होता है तो इसमें भी हो सकता है कि पर्टिकुलरली डील कर रहे हैं। तो ये आपका टैक्सेशन से रिलेटेड वर्क हो जाता है। टैक्सेशन के बाद सेकंड आता है अकाउंटिंग, या आप इसको कह सकते हो अकाउंट फाइनलाइजेशन का वर्क कह सकते हो, या आप इसको बुक कीपिंग का वर्क कह सकते हो, ठीक है, बुक कीपिंग का वर्क होता है। तो ये आप इस तरीके से बाइफर्केट कर सकते हो। बुक कीपिंग का मतलब ना ये होता है कि अकाउंट्स प्रिपेयर कर रहे हैं। सीए ना ये वाला वर्क काफ़ी कम करते हैं, मतलब बहुत लिमिटेड सीए ये वाला वर्क करते हैं, और करते हैं तो फिर क्या कि बड़े क्लाइंट्स का करते हैं, नॉर्मली लिमिटेड रहता है, या फिर ऐसा होता है कि एक क्लाइंट को बहुत सारी सर्विसेज दे रहे हैं, तो उस केस में फिर बुक कीपिंग का काम उन्होंने सीए ने जो है वो ले लिया है अपने क्लाइंट का। बट ऐसा I don't think कि आपको देखने को मिलेंगे कि कोई सीए फर्म है जो सिर्फ बुक कीपिंग बुक कीपिंग का काम कर रही है, ऐसा नॉर्मली आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो अकाउंट फाइनलाइजेशन या अकाउंटिंग में क्या होता है, आप उनका पूरा अकाउंट्स में गाइड कर रहे हो, रूल्स रेगुलेशन, मतलब जो भी उनकी टैक्स अकाउंटिंग का पूरा वर्क है ये इसमें मन कर रहे हो। छोटे क्लाइंट्स हैं, बड़े क्लाइंट्स हैं, उनका कंपनी है, इंडिविजुअल है, पार्टनरशिप फर्म है, इससे रिलेटेड उनका वर्क आप कर रहे हो। फिर मैंने आपको बताया थर्ड लेवल पे पॉइंट पे क्या, कंसल्टेंसी, और इसी में हम कहते हैं मैनेजमेंट सर्विसेज भी कह देते हैं। मैनेजमेंट सर्विस में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। बेसिकली आप इसको कंसल्टेंसी से रिलेटेड कर सकते हो। कंसल्टेंसी टैक्सेशन से रिलेटेड हो सकती है या किसी डिसीजन मेकिंग से हो सकती है, तो अलग अलग चीज़ों में कंसल्टेंसी मैनेजमेंट वाला पार्ट हो जाता है, ठीक है। कॉस्ट से रिलेटेड भी होता है, इसमें सीएमए का रोल थोड़ा ज़्यादा होता है जो कॉस्ट अकाउंटेंट होते हैं, बट सीए भी होते हैं जो ये बताते हैं कि आप कॉस्ट अकाउंटिंग करते हैं। ये मैं कॉस्ट अकाउंटिंग वाला सीए लिख रहा हूँ, ये चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं, कॉस्ट कैसे कम कर सकते हो, क्या आपकी कॉस्टिंग आई है, तो इस तरीके के भी बहुत सारे वर्क इसमें होते हैं। फिर इसके बाद आता है एक फोर्थ जो बहुत फेमस वर्क होता है, वो होता है ऑडिट, ठीक है। ऑडिट में भी ना अभी बहुत सारे टाइप होते हैं, जैसे होता है स्टैट्यूटरी ऑडिट, ठीक है। स्टैट्यूटरी ऑडिट क्या होता है, ये ना जैसे कि नॉर्मली हम क्या इनकम टैक्स के अंदर होता है, बैंक ऑडिट हो गए, तो ये क्या लॉ ने कह रखा है, गवर्नमेंट ने कह रखा है कि ये ऑडिट कराना ही कराना है, और किससे कराना है, ये सिर्फ सीए से ही कराने हैं, तो ये वाले ऑडिट होते हैं। कुछ इंटरनल ऑडिट होते हैं। इंटरनल ऑडिट में बड़ी बड़ी कंपनीज पे तो कई बार और होता है कि उनको कराना ही है, अदरवाइज ये जो इंटरनल ऑडिट वाला वर्क है ये कंपनी अपने आप से कराती है, और यहाँ पे अगर आप सीए नहीं हो ना तो भी आप कर सकते हो। जो ये मैनेजमेंट के बेस पे हो रहे होते हैं, इंटरनल ऑडिट हो गया, कॉस्ट ऑडिट हो गया, फिजिकल वेरिफिकेशन हो गया, ये सारी चीज़ें आप अपने बेस पे कर सकते हो। आपको इसके लिए सीए होना ज़रूरी नहीं है। एक्चुअल में तो मैं बताऊँ ना आपको, ऊपर जितना वर्क आपने किया है ना ये सारा, इसमें कहीं पे भी ऐसा नहीं है कि सीए ही करेंगे। अब जो हमारे कोर्सेज़ हैं, सर्टिफिकेशन कोर्सेज़ हैं, उसको ट्वेल्थ पास आउट स्टूडेंट्स करते हैं और उसको करके अपना ऑफिस भी स्टार्ट करते हैं, सीए के अंडर में सीखे भी ना, मतलब ऑफिस में जाए भी ना। क्यों? अब वो देखो, सिंपल सी चीज़ समझो, मैं सीए हूँ, ठीक है, आप मेरे ऑफिस में आओगे, ऑफिस में आके आप मुझे कहोगे कि सर मुझे ना अपने अंडर में हायर कर लो, जॉब पे रख लो और मुझे सिखाते रहना, मैं आपके अंडर वर्क भी करूँगा और सीखूंगा भी। तो मैं नहीं आपको हायर करूँगा, कर भी लूँगा तो वहाँ पे आपको सिखा नहीं पाऊँगा। रीज़न क्या है, मैं ऑफिस में अपना वर्क करूँगा या आपको ट्रेनिंग दूंगा, ट्रेनिंग नहीं दे पाऊँगा ना। उसमें आप सीखोगे तो छोटे छोटी चीज़ों को सीखने में आपको तीन चार साल लग जाएंगे और तब भी आप सेल्फ इंडिपेंडेंट नहीं हो पाओगे, क्योंकि मैक्सिमम काम मैं अपने आप कर रहा हूँ और आपसे क्लरिकल छोटे लेवल का काम करा लूँगा। ऑनलाइन कोर्सेज में क्या होता है, इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सिखा तो मैं ही रहा हूँ ना, सीए ही हूँ, सीए ही सिखा रहा है, तो मैं आपको ऑनलाइन में एक्चुअल में यहाँ पे मेरा पर्पस ही क्या है, आपको पढ़ाना ही मेरा पर्पस है। तो सारी चीज़ें जो है यहाँ पे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। देखो इतनी लॉन्ग कंटेंट है, इतना ज़्यादा कंटेंट है, वो कभी भी ऑफलाइन में पॉसिबल नहीं है। तो इसको मेरे अंडर में ट्रेनिंग लेकर ऑनलाइन मोड में सारा सीख के स्टूडेंट्स क्या करते हैं, अपना ये सारे काम कर रहे होते हैं। और बहुत स्टूडेंट्स हैं ऐसे जो लैक्स में अर्न कर रहे हैं ईयरली, ठीक है। तो अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ बहुत होती हैं, डायरेक्टली आप कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाके आप पूरी डिटेल देख सकते हो कि क्या करियर है, किस तरह से अर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ हैं और बाकी स्टूडेंट कैसे कर रहे हैं, कौन कौन से कोर्सेज हैं, ट्वेंटी फाइव प्लस कोर्सेज हैं, वो सारी चीज़ें आप देख लेना। ऐसे ही उसमें ऑडिट का कोर्स भी है, अभी मैं उस पर बात पे आता हूँ। हाँ मेन लेकिन यहाँ पे कंफ्यूजन क्या होता है वो चीज़ मुझे जो आपको बतानी थी, तो जैसे इनकम टैक्स का वर्क है आप कर सकते हो, जीएसटी का आप कर सकते हो, रिटर्न फाइलिंग रजिस्ट्रेशन का आप कर सकते हो, टैक्स सेविंग टैक्स कंसल्टेंसी वाला पार्ट मतलब बेसिकली जो था ये आप कर सकते हो। ये जो नोटिस वाला पार्ट है इसमें मैं आपको मतलब बहुत कुछ कर तो सकते हो, बट इसमें मैं आपको एंटर करने के लिए मना करता हूँ, क्योंकि यहाँ पे ना छोटे मोटे जो नोटिस आ गए कुछ ऐसा रजिस्ट्रेशन वगैरह में, वो तो कोर्स के अंदर सिखा देते हैं और आप कर लो, कोई दिक्कत नहीं। बट अपना माइंड क्लियर रखो कि अगर आप सीए नहीं हो तो इस फील्ड में आपको नहीं जाना है, क्योंकि आपके पास क्लाइंट ही नहीं मिलने के, आपने सीख भी लिया तो पहले तो सीखना मुश्किल हो जाएगा, आधी जगह आप डिसअलाउ हो जाओगे, आप अपीयर नहीं हो पाओगे कोर्ट के सामने या अपील नहीं कर पाओगे उन सारी चीज़ों में, नोटिस के रिप्लाई के लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे। कहीं एलिजिबल भी बनते हो तो क्लाइंट आपके पास नहीं आएगा, क्योंकि वो सीए के पास जाएगा, वो उसको पता है कि भाई सीए के पास सारा काम मिलेगा, लेकिन बाकी जगह पे आपके पास आएंगे। अकाउंटिंग का काम आप कर सकते हो, अकाउंटिंग फाइनलाइजेशन का कर सकते हो, बुक कीपिंग का कर सकते हो, जो कंसल्टेंसी है, मैनेजमेंट सर्विसेज है, इनमें से भी मैक्सिमम आप कर सकते हो। जो स्टैट्यूटरी ऑडिट है वो नहीं आप कर सकते हो। बस पहली चीज़ बोली है मैंने, मतलब एक तो नोटिस वाला आपको मना करा है और सेकंड ये स्टैट्यूटरी ऑडिट। उसके अलावा internal audit, cost audit, physical verification वगैरह, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो, ठीक है। इन सारे चीज़ों में सीखने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऑडिट का कोर्स भी है हमारा, उसमें ये सारी चीज़ें मैं सिखाता हूँ आपको। इसके बाद क्या होता है, एक जैसे एक और वर्क होता है फिफ्थ नंबर पे, बैंक लोन का प्रोजेक्ट रिपोर्ट, प्रोजेक्ट रिपोर्ट, ठीक है। क्लाइंट को बैंक से लोन लेना होता है ना, तो बैंक क्या कहता है कि मुझे बैंक रिपोर्ट बना के दो, बैलेंस शीट्स वगैरह बना के दो। ये इस पे प्रोजेक्ट रिपोर्ट पे सीए के साइन नहीं चाहिए होते हैं, नहीं रिक्वायर्ड होते हैं, और ये भी एनी वन कैन डू, ठीक है। बट हाँ, CA Office में भी आपको ये काम देखने को मिलता है। अब बात आती है कि सर सबसे पहले आपने बताया था कि कुछ सीए फर्म ऐसी होती है जहाँ पर सारे वर्क होते हैं, कुछ सीए फर्म ऐसी होती है जहाँ पे स्पेशलाइज्ड वर्क होते हैं। तो हम कौन सी फर्म में जाएं? अगर आपको पूरी तरह से क्लियर है कि आपको किस फील्ड में एंटर करना है तो आप जाइए उस फील्ड के स्पेशलाइज्ड फर्म में, ठीक है। फॉर एग्जांपल आपको पता है कि बस मुझे ना जीएसटी वाला ही काम सीखना है, तो आप स्पेशलाइज्ड फर्म में जाओ।
ये तब बेनिफिशियल है अगर आप सीए हो या सीए का कोर्स कर रहे हो, आप सीए बनने वाले हो, तो तो आप इस चीज़ पे देखना कि अगर आपको पूरी तरह से नॉलेज है अच्छे से तो आप जाइए। अदरवाइज़ आप इस ऐसी फर्म में जाइए जहाँ पे हर तरीके के वर्क होते हैं। ये मेरा आपको मतलब सजेशन रहेगा। अगर आप सीए हो या सीए स्टूडेंट हो, I mean CA नहीं, I mean CA student, आप क्लियर नहीं है अभी आपको कि आपको किस चीज़ की नॉलेज, किस में इंटरेस्ट आएगा, किस में क्या करियर है, तो भी आप किस में जाओ, ऑल में। ठीक है, ये मैं सब तब के लिए बता रहा हूँ, ऑल में किस किस को जाना है, क्लियर नहीं है या स्पेशलाइजेशन से पहले आपको एक चाहिए कि मुझे सारी नॉलेज मिल जाए, ऑल नॉलेज मिल जाए, तो भी आप एक बार उसमें जाइए जहाँ पे सारी नॉलेज आपको मिलती है। अगर आप सीए स्टूडेंट नहीं हैं, आप वैसे इस फील्ड में अपना करियर बनाना चाह रहे हो, तो देखो पहले तो मैं कहूँगा कि सीए के अंडर सीखने का बेनिफिट ऑफिस में जाके तो होता नहीं है। आप सीखोगे चार पाँच साल लग जाएंगे और तब भी इस लेवल का नहीं सीख पाओगे कि आप अपने बेस पे अर्निंग कर पाओ। बहुत रेयर केस ऐसा होता है। उसमें बेटर होता है कि आप किसी भी सीए से ऑनलाइन सीखो, जो या उनके कोर्सेज होते हैं, किसी भी सीए से सीखो, I am not saying just about me, किसी भी सीए से आप वो चीज़ सीखो और पहले तो लर्न करो, फिर उसके बाद सीए के अंडर में वैसे तो जाने की ज़रूरत पड़ती नहीं है ऑफिस में, फिर भी लगता है तो आप CA Office में जाओ और उसमें फिर आप ऑल वाले में जाओ जहाँ पे आपको सारा काम मिले। क्योंकि अगर आप सीए नहीं हो और आपको हाई अर्निंग करनी है तो स्पेशलाइजेशन वाला वर्क आपके लिए सूटेबल नहीं रहेगा, स्पेशली स्टार्टिंग के साल में, जब आपको एक क्लाइंट मतलब कुछ साल हो जाए अपना ऑफिस ओपन करे हुए और आपको लगता है कि हाँ अब मुझे अच्छे से समझ में आ गया कि मेरी डिमांड इस एरिया में लेट से सिर्फ जीएसटी की है, बाकी के क्लाइंट्स इतने नहीं हैं, जीएसटी जीएसटी है, या मेरा इंटरनल ऑडिट है या मेरा प्रोजेक्ट रिपोर्ट है कि इसके ही क्लाइंट्स मेरे पास जाते हैं, तो आप उसमें स्पेशलाइजेशन अपनी कर सकते हो। अदरवाइज़ आप ऑल में जाओ, यहाँ से आपके पास मल्टीपल अर्निंग के सोर्सेज खुल जाएंगे, क्योंकि आपके पास इनकम टैक्स का क्लाइंट भी आएगा, जीएसटी का क्लाइंट भी आएगा, अकाउंटिंग का भी क्लाइंट आएगा, ऑडिट वाले जो इंटरनल ऑडिट फिजिकल वेरिफिकेशन वाले वो भी आएंगे। तो मतलब यहाँ पे ना आपके पास लगभग पंद्रह plus earning opportunities easily open होती हैं, तो ये आपके लिए बेनिफिशियल रहता है। और बाकी जो मैं बता रहा हूँ कि आप CA Office में क्यों नहीं सीख पाते हो और क्या-क्या ऑनलाइन ट्रेनिंग के क्या बेनिफिट होते हैं, कैसे आप डायरेक्टली अपना करियर स्टार्ट कर सकते हो, C A Piyush Gupta dot com पे जाना या मोबाइल में ऐप डाउनलोड करना CA Piyush Gupta के नाम से, या फिर डिस्क्रिप्शन में एक बार लिंक चेक कर लेना, वहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएंगी। ठीक है, चलिए बाय बाय।